ek mahanayak doctor B R Ambedkar के सभी एपिसोड्स देखें बिल्कुल मुफ्त, सिर्फ ज़ी फाइव पर। अभी ऐप Download करें।
भीम, वो बैरिस्टर साहब तुझे नहीं जानते जैसे मैं तुझे जानता हूँ। तेरे पास उनके जैसी पदवी नहीं है, उनके जैसी पोशाक नहीं है, लेकिन ये सब ना होते हुए भी तूने सतारा में कितनी बार कितनी बार कितने ही मुद्दे हल किए हैं हमारे लिए। तो अब कोई माने या ना माने, मुझे पूरा विश्वास है कि बैरिस्टर बाबू का ये दिया हुआ काम तू अच्छे से हल करेगा।
फिर से सातारा, कुछ भी होता है सातारा सातारा कहकर के ऐसा माहौल बनाने लगते हैं जैसे सातारा में भीम ने कोई चमत्कार कर दिया हो।
नहीं हितेश काका, मेरा भाई चमत्कार नहीं करता है, वो संघर्ष करता है और संघर्ष कर कर पत्थर को पानी बना देता है।
हाँ, तो सतारा में बनावत रहो ही पत्थर का पानी, जैसे तुम सब यहाँ कहत रहत हो। अब यहाँ कुछ ऐसा करे तो हम सब माने कि भीमराव में कोनो बात है।
चोखू, पहले तुम लोगों की आंखों पर जो पट्टी बंधी है ना, उसे खोल दो और फिर देखने की कोशिश करो, तब दिखेगा। भूल गए हो ना, भीम हमारी जात का पहला लड़का है जो दसवीं कक्षा में उच्च श्रेणी से उत्तीर्ण हुआ है। और ये भी भूल गए, जब पुलिस हमारी चाल में आकर सबको परेशान करती थी चोर को ढूंढने के बहाने, तब किसने हिम्मत दिखाई थी? भीम ने ही ना।
अगर आप इस आधार पर हमें चोर लुटेरे बताएंगे कि हम गरीब और छोटी जात के हैं, तो हम आपको अंदर नहीं आने देंगे।
तब थी किसी की हिम्मत?
और इतनी दूर का सोचना ही क्यों, मोहल्ले के सामने लालटेन लगी भीम की बदौलत।
जिस मोहल्ले में पहली बार लाइट लगती है उस मोहल्ले का कोई खास व्यक्ति ही लाइट को जलाता है। और इस मुहिम की शुरुआत तो भीमराव ने की है, इसलिए मैं चाहता हूं इस लाइट को भीमराव जलाए।
जो काम आप सबको असंभव लगा वो भीम ने संभव कर दिखाया। और कैसे साबित करे वो खुद को?
और क्यों करना है साबित? ये अपना काम करे और ये अपना काम करे।
नहीं आनंद, इनका सवाल जायज है। अगर इन सबको लगता है कि भीम को साबित करना चाहिए तो बैरिस्टर साहब ने जो काम भीम को दिया था वो सफलतापूर्वक पूरा कर दे, साबित हो जाएगा। चलो पुरंजन, काम पर चलते हैं।
सुनिए, आप भी काम ढूंढने चले जाइए, मैंने डब्बा बांध लिया है।
तो ये तय रहा कि अगर भीम बैरिस्टर के यहाँ नौकरी पा लेता है तो हम लोग ये मान लेंगे कि भीम में थोड़ी बहुत काबिलियत है, और अगर नौकरी नहीं पाता है तो फिर से ये सातारा सातारा कहकर के कोई भीम की तारीफ मत करना।
सच में भाऊ, मेरा भी दिमाग पक गया इसकी तारीफ सुनते सुनते।
जैसे बाबा, आनंद भैया और बुआ का विश्वास है, वैसे मुझे भी विश्वास है कि आप इस संघर्ष में भी सफल होंगे।
Ek mahanayak doctor B R Ambedkar के सभी एपिसोड्स देखें बिल्कुल मुफ्त, सिर्फ ज़ी फाइव पर। अभी ऐप Download करें।